बाय। सब जानना चाहते हैं। मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
मंजर डराने लगा है। कोरोना की गति अब तेज है। नए वेरिएंट पर सवार यह वायरस और खतरनाक होता जा रहा है। मुश्किल ये है कि इस बार इसका संक्रमण इतना तेज है कि कुछ सोचने का मौका तक नहीं मिल रहा। इसलिए सबसे जरूरी है कि पहले खुद को सुरक्षित करें और इसके लिए जरूरी है कि हम कतई लापरवाही न करें। लगभग छह माह बाद संक्रमितों की संख्या शतक पार कर दोहरे शतक की ओर है। जिले में कोरोना के नए वेरिएंट ओमाइक्रॉन के मरीजों की संख्या भी इकाई से दहाई के पायदान तक पहुंच चुकी है। जिले में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान मरीजों की संख्या 8000 तक पहुंच गई थी। 2021 के मई महीने के अंतिम हफ्ते में कोरोना की दूसरी लहर कम होने लगी थी। इस महीने से मरीजों की संख्या कम होते होते एक अंक की हो गई थी, लेकिन करीब छह महीने बाद 3 जनवरी 2022 को जिले में 133 मरीज मिले, जो शहर सकते में आ गया है।
गुजरे साल के दिसंबर माह में 20 तारीख को मां बेटी युगांडा से Nagpur आई थी। महिला के साथ 6 साल का बच्चा भी था, जिसकी रिपोर्ट ओमिक्रॉन पॉजिटिव आई है और ये चिंतनीय है। मां बेटी की रिपोर्ट का भी इंतजार किया जा रहा है। तो सतरंजीपुरा जोन निवासी 47 साल की महिला की रिपोर्ट भी ओमिक्रॉन पॉजिटिव पाई गई है। ये महिला 17 दिसंबर को लंदन से दिल्ली विमान से लौटी थी। उस समय उसकी रिपोर्ट निगेटिव आई थी। 23 दिसंबर को दोबारा आरटीपीसीआर जांच में वो कोरोना पॉजिटिव पाई गई। तो जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए उसका सैंपल भेजा गया था। रिपोर्ट आ गई है और उक्त महिला भी ओमिक्रॉन पॉजिटिव आई है। इसी तरह 26 दिसंबर को दुबई से लौटे दो युवा भी ओमिक्रॉन पॉजिटिव पाए गए हैं। चंद्रपुर के नागभीड़ में रहने वाले 36 साल के व गोंदिया के तिरोड़ा में रहने वाले 28 साल के युवा के ओमिक्रॉन पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई है। दोनों युवा 26 दिसंबर को शारजाह से Nagpur विमानतल पर पहुंचे थे।
जी हाँ, दहशत का कारण भी सच है और कोरोना से डरना बेहद जरूरी। अदालतों को अभी यही कहना है कि 18 दिसंबर से क्रिसमस अवकाश के बाद सोमवार को मुंबई हाईकोर्ट की Nagpur खंडपीठ में कामकाज शुरू हुआ, लेकिन कोरोना की तीसरी लहर को लेकर कामकाज पर डर का साया बना रहा।
अधिवक्ता और कोर्ट कर्मचारी भी खौफ में दिखे, इसलिए हाई कोर्ट ने हाइब्रिड मोड में सुनवाई करने का निर्णय ले लिया। इसके बाद Nagpur महानगर पालिका भी सामने आई और कहा कि मनपा की सभा बैठकें फिर से ऑनलाइन होगी। पता चला कि शहर में कोरोना संक्रमण के तेजी से बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार के अपर सचिव सचिन सहस्त्रबुद्धे ने उक्त आदेश जारी किया है और मनपा आयुक्त को आदेश को तत्काल प्रभाव से अमल में लाने का निर्देश दिया गया। हालांकि इस डर के बीच युवाओं का जोश हिम्मत बढ़ाने का काम कर गया। महीनों से टीके का इंतजार कर रहे 15 से 18 आयु वर्ग वालों का टीकाकरण सोमवार से शुरू हुआ तो पहले ही दिन आठ हजार उनचालीस किशोरों ने टीके लगवाए। उन्हें कोविड टीके को लेकर गजब का उत्साह देखने को मिला।
कोविड नाइन्टीन महामारी हमें लगातार ऐसे नए नए पहलुओं से जुड़े सबक सिखा रही है जो हमारे रोजमर्रा के अस्तित्व पर असर डाल रहे हैं। महामारी ने हमें ये मौका भी दिया है कि हम थोड़ी देर ठहर कर मौजूदा व्यवस्थाओं का मूल्यांकन करें, ये समझने की कोशिश करें कि कैसे उन्हें बेहतर बनाया जा सकता है, न सिर्फ संकट के वक्त बल्कि नागरिकों की लंबी अवधि की बेहतरी के लिए। महामारी की आमद और उससे लड़ाई के दौरान हमारी प्रशासनिक व्यवस्था की कई खामियां खुलकर सामने आ गई थी। ये स्वास्थ्य का इतना बड़ा संकट था जिसका सामना हमने इससे पहले कभी नहीं किया था, मगर इसने हमारी विधायी और प्रशासनिक ढांचे की तमाम कमियों को भी उजागर किया। हमें ये भी बताया कि सार्वजनिक स्वास्थ्य के किसी संकट से निपटने के लिए हम बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं। मार्च 2020 में कोविड नाइन्टीन महामारी की आमद से लेकर अब तक इससे निपटने के तरीके लगातार बदलते आ रहे हैं, उनमें सुधार लाया जाता रहा है। इसलिए अब हम ऐसी स्थिति में पहुंच गए हैं कि महामारी के प्रबंधन से जुड़े मसलों को समझ सके और ये तय कर सके कि आगे चलकर इन मसलों को कैसे हल किया जा सकता है।
महामारी से निपटने के दौरान भारत में दो कानूनों का बार-बार जिक्र किया जाता रहा। संक्रामक महामारी कानून अठारह सौ सत्तानवे और आपदा प्रबंधन कानून 2005। संक्रामक महामारी कानून प्लेग की महामारी पर काबू पाने के लिए लाया गया था और ये कानून उस वक्त बनाया गया था जब सरकार की क्षमता, स्थानीय प्रशासन की परिभाषा और प्रशासन से की जाने वाली अपेक्षाएं आज के दौर से बिल्कुल अलग थी। आपदा प्रबंधन कानून 2004 में हिंद महासागर में आई सुनामी के बाद बनाया गया था ताकि कुदरती आपदाओं का सामना किया जा सके। इन दोनों कानूनों के तहत मिले अधिकारों का इस्तेमाल करने के लिए बहुत सी अधिसूचनाएं जारी की जाती रही। कई बार तो महामारी की बदलती मांगों से निपटने के लिए हर दिन नई अधिसूचना जारी की जाती थी।
संक्रामक महामारी कानून सरकार को ऐसे अधिकार देता है जिससे वो महामारी को रोकथाम के लिए स्थानीय स्तर पर भी कदम उठा सके और इसमें संकट से निपटने के लिए विकेंद्रीकृत व्यवस्था है। इसी तरह आपदा प्रबंधन कानून का भी बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया गया। हालांकि ये कानून सार्वजनिक स्वास्थ्य के संकटों के लिए नहीं बनाया गया। इस कानून के तहत आपदा की व्यापक परिभाषा ने संक्रामक बीमारियों को इसके दायरे में लाने का रास्ता दिया।
कोविड 19 महामारी सार्वजनिक स्वास्थ्य का इतना बड़ा संकट है जो पहले कभी नहीं देखा गया था। इसलिए भारत और दुनिया के कई अन्य देशों के पास ऐसे कानून मौजूद नहीं थे जो सार्वजनिक स्वास्थ्य के इतने भयंकर संकट से जूझ सके। जब ये महामारी अपने उत्थान पर थी तो सरकार ने हर उस कानून का इस्तेमाल किया जो हमारे पास उपलब्ध थे। इनमें ये दो कानून तो शामिल थे। इसके अलावा आपराधिक कानूनों और दूसरे मौजूदा कानूनों के प्रावधानों का इस्तेमाल भी महामारी से निपटने के लिए किया गया। इसका असर लगभग हर क्षेत्र पर पड़ते देखा गया। इससे भ्रम और गफलत का माहौल बना। जरूरी कदम उठाने में देर हुई और राष्ट्रीय या राज्य स्तर की तुलना में स्थानीय स्तर पर उठाए जा सकने वाले कदमों को लेकर ही सही रणनीति का अभाव भी दिखा।
सबसे अहम बात तो ये कि अब तीसरी लहर का खतरा मंडरा रहा है और इसीलिए सरकार की प्रशासनिक क्षमता को बढ़ाने और स्थानीय निकायों को सशक्त बनाने की जरूरत और प्रासंगिकता दोनों ही बनी हुई है। इन सबको आपस में जोड़ने वाली जो कड़ी थी वो इस भयावह संकट के समय तीसरे स्तर के प्रशासन की भूमिका थी। पूरी महामारी के दौरान लॉकडाउन के हिचक दूर करने तक स्थानीय प्रशासन की भूमिका स्पष्ट रूप से उभर कर सामने आई। वैसे तो हर क्षेत्र से मिसाल दी जा सकती थी, लेकिन इस लेख का ताल्लुक उन दो मुद्दों से है जिनका जिक्र भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में है। राज्य की सूची इसका हिस्सा है और इस तरह से इस पर कानून बनाने का अधिकार राज्यों के पास है। पहला मसला जो सार्वजनिक स्वास्थ्य से जुड़े कानून का है, जो कोविड 19 से निपटने के दौरान सीखे गए सबक को शामिल करेगा, और दूसरा मामला संकट के समय सार्वजनिक पुस्तकालयों का है। इसने जगहों की अहमियत का एहसास करवाया है। वैसे तो ये दोनों ही मसले अपने-अपने क्षेत्र के व्यापक विषयों का हिस्सा है, लेकिन इनसे राज्य की क्षमता की भूमिका का संकेत मिलता है और हमें इस महामारी के दौरान सबक भी सीखने को मिला है।
राष्ट्रीय स्तर पर लॉकडाउन लगने के बाद महाराष्ट्र में सार्वजनिक पुस्तकालय भी बंद कर दिए गए थे, जबकि ऐसे मौके पर पब्लिक लाइब्रेरी एक अहम भूमिका निभा सकती थी। इन जगहों का इस्तेमाल ऑनलाइन स्कूल, कोविड 19 की जानकारी बांटने के संसाधन केंद्र, क्वारंटाइन सेंटर, टीकाकरण केंद्र या राज्य के वयस्कों और बच्चों के लिए उपयोगी अन्य कई तरह के काम करने में हो सकता था। पुस्तकालय संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची दो में बारहवीं एंट्री के दायरे में आते हैं। पुस्तकालय एक महत्वपूर्ण सामुदायिक ठिकाने होते हैं जो जिंदगी भर काम आने वाले अनुभव देते हैं और नागरिकों के सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक हुनर को बढ़ाने और उनका विकास करने में बेहद अहम भूमिका निभाते हैं। डिजिटाइजेशन जैसी तकनीक हमारे पास है, इसलिए कोविड 19 के स्थानीय संक्रमण के आंकड़े के हिसाब से इन ठिकानों का इस्तेमाल जरूरत के हिसाब से हो सकता है। स्थानीय चैनलों पर जागरूकता के माध्यम से भी लोगों को सतर्क किया जा सकता था। जितना हो सके ग्रुप बने और हर ग्रुप में कोरोना से सतर्क रहने का मूल मंत्र दिया जाए, ये समय का तकाजा है।
अब जबकि कोविड 19 ने हमें सेहत पर ध्यान देने पर मजबूर कर दिया है, इस महामारी ने हमारी सभी सामाजिक व्यवस्थाओं को रौद्र डाला है। इसीलिए अब ज़रूरत है कि सरकार के अलग-अलग अंग इस संकट से निपटने के लिए किस तरह के कदम उठा सकते हैं जिससे महामारी से निपटा जा सके, उस पर काबू पाया जा सके और आने वाले समय में ऐसे संकट को रोका जा सके। सबसे अहम बात कि अभी भी तीसरी लहर का खतरा मंडरा रहा है और इसीलिए सरकार की प्रशासनिक क्षमता को बढ़ाने और स्थानीय निकायों को सशक्त बनाने की जरूरत और प्रासंगिकता दोनों ही बनी हुई है। ये जरूरत भविष्य के किसी अनजाने संकट के लिए नहीं, बल्कि अभी जो महामारी चल रही है उससे बने हुए खतरे से निपटने की है। फिर एक बार संकल्प लें कि खुद बचेंगे और लोगों को भी बचाएंगे। फिर मिलेंगे, कोरोना से सावधान करेंगे, तब तक खुद को हिफाजत से रखें।